पेट में बनने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है ये सिरप। और इस सिरप का उपयोग हार्ट बर्न की समस्या में किया जाता है। जैसे कि आज हम आपको रेनिटिडिन सिरप के बारे में बताएँगे। रेनिटिडिन ओरल सस्पेंशन सिरप का उपयोग कहाँ, किस प्रकार की समस्या, किस बीमारी, मरीज़ को क्या दिक्कत, क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा रेनिटिडिन सिरप पीने के लिए दिया जाता है। इस सिरप का डोज क्या होता है, इस सिरप का साइड इफ़ेक्ट और ये सिरप बड़ों में कितना एमएल दिया जाता है या फिर छोटे बच्चों में कितना एमएल दिया जाता है, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। ये सिरप पेट में बनने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है। इसका उपयोग हार्ट बर्न की समस्या में किया जाता है। जब किसी को एसिडिटी के कारण सीने के बीच में यानी सीने के नीचे साइड में काफ़ी ज़्यादा जलन होता है, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। और इस सिरप का उपयोग अपच की समस्या में उपयोग करने के लिए मरीज़ को दिया जाता है, जब मरीज़ को अपच की प्रॉब्लम रहती है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग पेट के अल्सर की समस्या में भी उपयोग करने के लिए मरीज़ को दिया जाता है। जैसे कि जब किसी के पेट में काफ़ी ज़्यादा जलन की समस्या रहती है या गैस बनता है, गैस बनने की वजह से उसे वोमिटिंग जैसा महसूस होता है, तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। जैसे कि क्या होता है, बच्चों के पेट में अगर गैस की प्रॉब्लम रहती है या बच्चों के पेट में गैस बनता है, तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा रेनिटिडिन ओरल सस्पेंशन दिया जाता है बच्चों के लिए। और जैसे कि बच्चों को एसिडिटी के कारण खट्टी डकारें आती हैं, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा रेनिटिडिन ओरल सस्पेंशन सिरप दिया जाता है बच्चे को पिलाने के लिए। और जैसे कि बच्चों में क्या होता है, अगर बच्चों में पेप्टिक अल्सर की समस्या रहती है, तब भी डॉक्टर के द्वारा रेनिटिडिन ओरल सस्पेंशन दिया जाता है बच्चे को पिलाने के लिए, जिससे बच्चे के पेट में जो अल्सर की प्रॉब्लम रहता है वो ठीक हो जाता है। और जैसे कि क्या होता है, अगर बच्चों को मल्टी विटामिन या मल्टी मिनरल का सिरप दिया जाता है, तो उसमें क्या होता है, बच्चों को एसिड यानी बच्चे को गैस बनने की प्रॉब्लम होने लगती है, तब उस गैस की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा रेनिटिडिन ओरल सस्पेंशन सिरप दिया जाता है बच्चे को पिलाने के लिए। और जैसे कि बच्चों में गैस बनने से कि, किसी भी प्रकार की समस्या रहती है तो डॉक्टर के द्वारा रेनिटिडिन ओरल सस्पेंशन सिरप दिया जाता है बच्चे को पिलाने के लिए। चलिए अब हम आपको रेनिटिडिन ओरल सस्पेंशन सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बता देते हैं। इस सिरप का साइड इफ़ेक्ट क्या क्या देखने को मिलता है। जैसे कि इस सिरप से नोजिया की प्रॉब्लम हो सकती है, वोमिटिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, और जैसे कि उसके हेडेक में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो सकती है, उसे डायरिया का प्रॉब्लम हो सकता है। अगर ये सब प्रॉब्लम आपको दिखे, ये सारे साइड इफ़ेक्ट, तो ये सिरप तुरंत बंद कर दें। चलिए अब हम आपको रेनिटिडिन ओरल सस्पेंशन सिरप के डोज के बारे में बताते हैं। जैसे कि आपको पता है, जो मेडिसिन का डोज होता है, डॉक्टर बच्चे की स्थिति, कंडीशन, बॉडी वेट और उसकी दिक्कत को देखते हुए डोज निर्धारित करके देते हैं। लेकिन फिर भी जो इसका डोज होता है, जैसे कि अगर बच्चा एक साल से लेकर तीन साल के बीच में रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा ढाई एम एल ये सिरप पिलाने के लिए बताया जाता है। अगर बच्चा तीन से लेकर पाँच साल के बीच में होता है, तब उसे चार से लेकर पाँच एम एल पिलाने के लिए बताया जाता है। इसके अलावा अगर आपके बच्चे को कोई दिक्कत, कोई परेशानी है, तो आप अपने बच्चे को डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा दें। कोई भी इंजेक्शन, कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से ना दें।